बॉलीवुड एक्ट्रेस konkona sen sharma को हाल ही में नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई सीरीज किलर सूप में देखा गया। इसमें उनकी एक्टिंग की हमेशा की तरह खूब तारीफ हुई। अब एक इंटरव्यू में konkona ने ओटीटी प्लेटफॉर्म पर दिखाए जाने वाले शोज पर लोगों की सेल्फ सेंसरशिप के बारे में बात की है। कहा कि रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट होने पर फौरन एफआईआर हो जाती है, लेकिन अगर महिलाओं के साथ वायलेंस दिखाई जा रही है तो उस पर कोई कुछ नहीं बोलता। Killer soap actress Konkona Sen अपने शानदार एक्टिंग के लिए जानी जाती हैं। उन्होंने कई बेहतरीन फिल्में और चैलेंजिंग कैरेक्टर्स निभाकर दर्शकों के दिल में अपनी एक अलग छाप छोड़ी है। मशहूर फिल्म मेकर अपर्णा सेन की बेटी konkona ने चार साल की उम्र में ही इंडस्ट्री में कदम रख लिया था। नाइनटीन एटी थ्री में वो इंदिरा में चाइल्ड एक्टर के रूप में दिखाई दी थी और इसके बाद उनका सफर रुका नहीं। अब konkona ने एक इंटरव्यू में कहा कि उन्हें डर लगता है कि कब किस बात के लिए एफआईआर हो जाए। ऐसा उन्होंने क्यों कहा, आइए जानते हैं। konkona sen sharma ने एक इंटरव्यू में कहा कि उन्होंने किलर सूप के लिए बहुत मेहनत की है। उनका कहना है कि एक शो को बनाने में बहुत टाइम लगता है। konkona ने कहा कि जैसे ही आप एक शूटिंग पूरी करते हैं, आप एक एक्टर के रूप में बहुत कमज़ोर महसूस करते हैं, लेकिन जब तक वो रिलीज होती है तब तक आप कुछ हद तक रिलैक्स हो जाते हैं, जो कि अच्छी बात है। konkona sen ने आगे कहा, जब तक इंडिया में ओटीटी नहीं था तब तक मैं फार्गो और ब्रेकिंग बैड जैसी इंटरनेशनल सीरीज देखा करती थी। मैं इस कॉन्सेप्ट से अनजान नहीं थी और ऐसी सीरीज करने के लिए एक्साइटेड थी, क्योंकि मैंने केवल मूवीज और शॉर्ट फिल्में ही की थी। इसीलिए जब मुझे मुंबई डायरीज ऑफर हुई तो मैं एक्साइटेड हो गई, क्योंकि मैंने कभी वेब सीरीज में काम नहीं किया था। konkona sen sharma ने आगे कहा कि फिल्मों के मुकाबले ओटीटी पर एक्ट्रेसेस को लीड रोल ज्यादा मिलते हैं। उन्होंने कहा, मैं सभी ओटीटी फिल्म्स और शोज नहीं देखती, लेकिन हाल ही में जिन फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा काम किया है उनमें एक्ट्रेसेस के लिए इतने बड़े रोल्स नहीं हैं। मुझसे गलती हो सकती है, लेकिन बड़े पर्दे पर अभी एक्ट्रेसेस के लिए अच्छे रोल्स नहीं हैं, जबकि ओटीटी पर ऐसा देखने को मिलता है। konkona ने आगे कहा, हर कोई इस बारे में बहुत सावधान है कि वो क्या कर रहे हैं, क्या दिखा रहे हैं। आपको इस बारे में बिल्कुल नहीं पता कि कब एफआईआर हो जाएगी। आज सेल्फ सेंसरशिप का जमाना है जो एक दशक पहले नहीं था। ये सेंसरशिप काफी हद तक रिलीजियस सेंटिमेंट्स को रिस्पेक्ट करने के बारे में ज्यादा है। मुझे नहीं लगता कि ऐसा महिलाओं के लिए भी है, जहां महिलाओं को मारा जाता है, हिंसा की जाती है। और ये दुख की बात है कि इस पर ज्यादा सेंसरशिप नहीं है। जब धर्म की बात आती है तो बहुत अधिक सेंसरशिप होती है। हमें खुद सोचना होगा ये कितना अच्छा है और कितना बुरा।